मेरे-ठाप का वे सब्सक्राइब के ए पिसमें तेमार डॉशन को और रिक चाहिए लॉज मेरे अब को कुछी एए आज आप लोग को आली व्लोग का इनतों देंगे आई चले को जिना के बिलकुल बैक साइड पर खड़ें और पिछे जिना से रही है अब अली ब्लॉग के इन्टेंस जो है जिना वाली वह यहां से स्टार्ट आप देख सकते हैं यहां से हम लूग रोड पर जाएंगे उसके बाद हम आपको एक हाइट का व्यू देगी है और यह आप देख सकते हैं पीछे रोड 11 का बोड है 65 ब्लॉग यह रोड है और यह लूग रोड के बिल्कुल बैक साइट पर आता है आप पिछे से देख सकते हैं ग्रेंड मॉस्का व्यू और आया में आपको जो है बटरफ्लाय पार्क का व्यू देदें पीछे आप देख सकते हैं अली ब्लॉग की अट्रेक्शन है बटरफ यहां पर फ्यूल पर जो है यह उपन हो रहा है इंशालला उमीद है कि यह साल से पहले जो है इसको के लिए कर देंगे और इसकी बैक साइट पर जो प्लॉट है वह 17-1800 सीरीज के प्लॉट है जो के डिप्रेशन के प्लॉट के लाते हैं यह प्लॉट के बैक साइट पर जो रोट से रहा है रोट 17 60 वाट बॉलुवड है हम यहां पर खड़े हैं और यहां पर आप पीछे देख सकते हैं डिप्रेशन के प्लॉट के के लाते हैं लेकिन कुछ प्लॉट जो हैं 1800 सीरीज के फ्यूपम के साथ जो हैं यह हैट के उप लूप रोट के उपर खड़े हैं जो के एटिवाट डॉलिवड है और अली ब्लोग की समझ ले आइडियल लूकेशन है और इस लाइन में जितने भी प्लॉट्स हैं यह मैक्सिमम बिल्डर्स के पास हैं और भीस आप देख सबने हैं कि इछे ग्रेंड माउस का एक बैतरीन आप मेरे बैक साइट पर देख सकते हैं यह रूट वन और रॉट वाल्प के जो सेंटर में जो पाहर काता है इसकी जगह है यह अर्मास्ट कंप्लिट हो चुका है और इसके सामने आप देख सकते हैं तीछे यह पार्क, मस्जिद और कमर्सल की जगह दीगी है इसके आगे रूट के साइड पे एक और पार्क बनेगा और आप देख सकते हैं यहां पर स्ट्रीट फोर पर हम स्ट्राइम पर खड़े हैं और यहां पर चारो तरह देख सकते हैंश्टिशन हो चुकी है और इस उमने जो है बल्कुल वाई फाई स्ट्रीट साजादे आई। की तो दो यहां पर बिए काफी हद तक अंसरक्शन हो चुकी है करहए है पृस्टेजी टैन की जह है शापिंग ग्यल्री है यह पर जिन्दगी गुजारने की लिए तमाम चीजे और जाती यह पर जाती है वो प्रिसंट एन की शॉपिंग गल्री जूज़ करते हैं, जो की काफी नजदी है